हेलो फ्रेंट्स मैं अंकुर चौधरी आज आपके सामने जो वीडियो लाया हूँ ये कर्टेन की वीडियो लाया हूँ कर्टेन मतलब परदे तो इस वीडियो में बने रहेगा मेरे साथ एंड तक तो आप जान पाएंगे कर्टेन कितनी तरह के होते हैं, खरीते टाइम हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए क्या साइज में कर्टेन आते हैं तो इन सब बातों के बारे में जानने के लिए बने रहे हैं इस वीडियो में मेरे साथ एंड तक हलो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कर्टेन की तो कर्टेन पुराने टाइम से लोग लगवात आा रहे हैं, अलग लग तरहे हैं के हिसाब से काफिए चेंजे बातलू यह लगवाते थे लेकिन आब यह लूग ब्लाइंट की जगे और कर्टेन काफी डिजाइन में भी आने लगे हैं अलग लग विराइटी में भी आने लगे हैं कर्टेन और कर्टेन नॉमली लोग तीन तीन कर्टेन भी एक साथ में लगवाते हैं अगर आदमी को हलका देखना है जालीदार कर्टेन है तो बात करते हैं कर्टेन कितनी तरह क होतے ہیں तो कर्टेंट को हम तीन पर्दो करते हैं सेमी ओपेख कर्टेंट तो यह जो कर्टेंट होते हैं सैमी ओपेख कर्टेंट इनके आर पार नहीं देखा जा सकता और ये सनलाइट को भी कुछ हद तक रोकते हैं पूरी तरह तक नहीं रोकते और बात करते हैं तीसरी तरह के करटेन के ये हैं completely black out करटेन जिसके आर पार बिलकुल भी नहीं देखा जा सकता heat को भी काफियत तक ये रोकते हैं room के अंदर आने में तो heat को भी काफियत तक ये रोक देते हैं और सबसे जादे अगर आप hot area में रहते हैं गरम छेतर में रहते हैं और आपके मकान east facing में है east facing या south facing में है तो normally opaque curtain log लगवाते हैं तो ये तीन तरह की category है curtain की तो इन तीन तरह की category में हम curtains को बाट सकते हैं आप ये see-through fabric के curtain देख सकते हैं देखिए उदर ट्यूबलाइट जली है तो उसकी भी light आ रही है आप देख सकते हैं ये see-through fabric है ये basically drying room और dining area के बीच में लगा रखा है तो इसके आरपार आप देख सकते हैं देखाई दे रहा है curtain के अंदर तो आप ये share curtain देख सकते हैं पहली तरह का curtain ये share curtain है ये आप दूसरी तरह का curtain देख सकते हैं semi opaque curtain इसमें से light भी आ रही है आप देख सकते हैं proper light आ रही है और इसमें हम आर पार तेक भी नहीं चाहते हैं यह फ्लावर डजाइन है आप देख सकते हैं उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ अगली तरगा कर्टेन है यह ब्लैक आउट कर्टेन इसमें बिल्कुल ना धूप आ रही है और ना लाइट आ लिए अब बात करते हैं अगर आप जो है sizes of curtain कि curtain कि size का लेना चाहिए या कि size का तो curtain के size के लिए मैं बताऊं अगर आप online लेना चाहते हैं या कहीं standard या कहीं shop से लेना चाहते हैं तो कुछ standard size के curtain मिलते हैं जिनका normally 4 fit width आती है और 7 fit height में आते हैं और 9 fit height में आते हैं जो standard market में ready made sales lie पर्दे मिलते हैं लेकिन अगर आप ने आप construction करवाया है तो आप जरूर पहले measurement ले लें कि आपकी जो curtain rod लगी है वहां से और नीचे floor की cutting जो लगी होती है वहां तक कितनी height है तो उसके बाद ही आप रेडिमेट परदे खरीदें अगर आपकी height जो है 7 foot या 9 foot नहीं है तो आप जो है कस्टोमाइज करके परदे बनवाये तो आप कस्टोमाइज करटें बनवा सकते हैं कस्टोमाइज करटें के लिए मैं आपको यह advice करूँगा कि आप nearby परदों की shop पे जाए करटें की shop पे जाए वहीं पे आप हेंड लूम शॉप में जाके आप बिसिकली एग्जेक्ट साइज के उसी हिसाप से बनवाएं तो अब मैं आप से कुछ टिप्स शेयर करूँगा कि परचेस करते समय हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए तो समसे पहली चीज़ है डिजाइन, तो कर्टिन हमेशा अपने रूम की लुक को बढ़ा दे रूम के डिजाइन को उसी हिसाप से आपको कलर कॉमिनेशन डेसाइड करना चाईए कि sofa के color के हिसाब से wall के color के हिसाब से और बहुत सी बार sofa के fabric और curtain का fabric भी same आते हैं तो वो भी आप combination में ले सकते हैं जैसे आप ये देख सकते हैं ये design है तो ये design करके curtain है तो उसी हिसाब sofa का fabric में आप बनवा सकते हैं सोफे और curtain का mix and match करके जो की काफी अच्छा look भी देता है तो आप designing का ध्यान रखें कि आपके परदे का color कौन सा लेना है तो उसी हिसाब से आप purchase करें दूसी चीज का ध्यान रखें कि आप curtain कि कितने washable हैं कि आप machine washable है, hand washable है, dry cleanable है, dry clean होंगे तो उन चीज का ध्यान रखें purchase करते समय ही कि आपको curtain की cleaning किस तरह से करनी है normally अगर आपके परदे बहुत ही कम use होते हैं या काफी ऐसी जगर पर हैं जहां पर use नहीं होता है लेकि normally अगर आपके बहुत ज़्यादे rough use होते हैं और धर में बहुत ज़्यादे परदे हटाये जाते हैं, लगाये जाते हैं और तो उस टाइम पर मैं यही कहूंगा आप home wash curtain लें otherwise अगर आप hotels में, hotels के परदों की बात करते हैं तो आप machine washable या dry clean वाले परदे ले सकते हैं तो इंची जोगा ध्यान रखें, और आप ध्यान रखें, curtain को खरीदते समय कि आपके curtain है, वो sunlight कितनी आ रही है आपके window से sunlight या door से sunlight जहां पर आप curtain लगा रहे हैं वहां से बाहर की धूप कितनी आती है अगर धूप बहुत ज़्यादा आती है और आप heating area में रहते हैं कि जहां पर गर्मी ज़्यादा पड़ती है तो उस time पर मैं आपका advice करूँगा, आप blackout fabric जाएं, blackout curtain जाएं जो sunlight को भी रोकेगा, धूप को भी control करेगा और अगर आपने room में AC लगाया हुआ है, तो वो भी काफी अच्छी तरह effect करेगा तो blackout fabric जाएं, या semi opaque fabric जाएं, आप जा सकते हैं तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें, color combination का ध्यान रखें और size का ध्यान रखें, कि size का आपकी window है या door है तो उसी को size को exact measure करके उस चीज़ का ध्यान रखें और बात करते हैं, cutting के fabrics की, कि fabrics कितनी तरह क्या आते हैं तो fabrics बहुत तरह क्या आते हैं, cutting के जैसे cotton हो गया, silk हो गया, linen हो गया, polyester हो गया, velvet हो गया तो बहुत से fabric है, कुछ जैसे velvet है, तो shining fabric होता है तो उस चीज़ का ध्यान रखें, कि shining वाले परदे हो तो अपनी combination के हिसाब से velvet हो गया, acrylic हो गया और synthetic परदे भी आते हैं, synthetic fabric के तो आप उस चीज़ का ध्यान रखें, synthetic fabric के काफी सस्ते भी होते हैं और normally rough use भी आप कर सकते हैं और घर पे भी wash कर सकते हैं तो इस चीज़ का ध्यान रखें, परदों को purchase करते समय तो बाकी अगर आप online purchase करना चाते हैं परदे तो link मैं नीचे description में देदूँगा, आप वहां से जाके इने purchase कर सकते हैं Friends, आपको idea हो गया होगा, curtain के बारे में बाकी curtain के बारे में आप कुछ और जानना चाते हैं तो नीचे comment box में जाके मुझे comment कर सकते हैं मैं कोशिश करूँगा, timely reply दूँँ और बाकी खुश रहें, exercise करें, जै हिंद, जै भारत